दोस्तों अगर आप भी 2022 में WhatsApp चलाते हो, WhatsApp का यूज करते हो, तो बस इस बटन पर तीन बार दबाओ और खुलेगी सबकी पोल। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, बिल्कुल सही देखा है, WhatsApp पर बस इस बटन पर तीन बार दबाते ही सबकी पोल खुल जाएगी। अगर आप भी इस ट्रिक के बारे में जानना चाहते हैं, 2022 की इस खतरनाक सेटिंग को जानना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको इस वीडियो को देखना होगा। यहाँ पर चलिए सबसे पहले अपने WhatsApp को ओपन करता हूँ। ये रहा मेरा WhatsApp और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि इस बटन पर तीन बार दबाते क्या होने वाला है। यहाँ पर देख सकते हो मैंने अपने WhatsApp को ओपन कर लिया है। WhatsApp ओपन करते ही यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, लाइव प्रूफ देख सकते हो, मेरा WhatsApp काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर मैं चैट्स वाले पे हूँ, यदि मैं स्टेटस पे क्लिक करता हूँ, कॉल्स पे क्लिक करता हूँ या फिर मैं कहीं भी क्लिक करता हूँ तो मेरा ये काम नहीं कर रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो मेरा WhatsApp काम नहीं कर रहा है। यदि मैं यहाँ पर थ्री डॉट पे भी क्लिक करता हूँ और कोई भी सेटिंग पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरा WhatsApp बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। अगर आप भी ये सेटिंग को अपने WhatsApp के अंदर अप्लाई करना चाहते हो, ये आपके किस काम आ सकती है, चलिए सबसे पहले इस पे बात करते हैं। दोस्तों इस सेटिंग को ऑन करने का फ़ायदा ये होगा, जैसे कि मान लो आपसे कोई भी फ़ोन ले लेता है और आपका WhatsApp ओपन करके आपकी चैटिंग रीड करने लग जाता है, आपके मैसेज पढ़ने लग जाता है, और आप ऐसा नहीं चाहते हो कि आपके साथ ऐसा हो। लेकिन दोस्तों ये वाली सेटिंग को ऑन करने के बाद आपका WhatsApp कोई भी ओपन नहीं कर पाएगा। लेकिन यहाँ पर मैं आपको तीन बार क्लिक करके दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप लोग कहीं भी तीन बार क्लिक करोगे आपका WhatsApp काम नहीं करेगा। देख सकते हो दोस्तों कुछ भी काम नहीं कर रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पर नीचे देख सकते हो ना, ये वाला ऑप्शन दिख रहा है, बस आपको यहाँ पर तीन बार क्लिक करना है, ठीक है। एक दो तीन। जैसे ही आप लोग तीन बार क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपसे पिन मांगेगा। चलिए यहाँ पर मैं एक पिन डालता हूँ इस तरह से। यहाँ पर जो मैंने पिन सेट किया हुआ था यहाँ पर डाल दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग लाइव देख सकते हो, एकदम लाइव देख सकते हो मेरा WhatsApp ओपन हो गया है, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। अब फिर से अपने WhatsApp को यदि आप लोग ओपन करते हो तो कुछ इसी तरीके से आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। अब कोई भी आपके WhatsApp को चेक नहीं कर पाएगा, आपके मैसेजेस को नहीं पढ़ पाएगा। तो अगर आप भी ये सेटिंग को अपने WhatsApp के अंदर अप्लाई करना चाहते हो तो इसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आप सभी को बता देता हूँ। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को कुछ काम करना है। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करना है, लाइक के बटन पर क्लिक करके अगर आप भी ये ट्रिक सीखना चाहते हो, अपने WhatsApp के अंदर अप्लाई करना चाहते हो, तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, घंटी को दबा के ऑल पे सेट कर दो। ये काम बिल्कुल फ्री होता है, इतना काम आपको जरूर से करना है। और यहाँ पर आपको कमेंट में आना है, कमेंट में आने के बाद यहाँ पर आप सभी को अपना फीडबैक जरूर देना है कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। कमेंट करने के बाद चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आप सभी को बता देता हूँ। दोस्तों इसके लिए आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर एक ऐप डाउनलोड करना होगा। इस ऐप को आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आप सभी को इस ऐप का लिंक देखने को मिल जाएगा, वहां से आप लोग इस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली ओपन करना है, उसके बाद स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे जैसे ही आप लोग क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप सभी के सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप सभी को अपना पासवर्ड बनाना है, कंफर्म पासवर्ड करना है, एक रिकवरी ईमेल को ऐड करना है।
उसके बाद आप सभी को कुछ भी नहीं करना है, सेव के बटन पे क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मैं एक पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ, आपको दिखाने के लिए यहाँ पर मैं वन टू थ्री फोर इस तरह से रख लेता हूँ। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड भी आपको यही रखना है, वन टू थ्री फोर, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ईमेल ऐड करना है कुछ इस तरह से। यहाँ पर देख सकते हो ईमेल मैंने ऐड कर दी है। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप लोग सेव पर जैसे क्लिक करते हो एप्लीकेशन आप सभी के सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप सभी को ऊपर की साइड WhatsApp का एक ऑप्शन मिलता है, आपको इसके आगे इनेबल का ऑप्शन मिलेगा, आपको इनेबल पे क्लिक करना है। इनेबल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सभी को दो परमिशन को देना है। पहली वाली परमिशन पे क्लिक करना है और कुछ इस तरह से आप सभी के सामने इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब इस एप्लीकेशन को आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन से परमिशन देना है, जैसे कि यहाँ पर मैं परमिशन दे रहा हूँ, आपको भी यहाँ पर परमिशन देना है। उसके बाद बैक आना है, बैक आने के बाद आपको दूसरी वाली को परमिशन देना है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो इस पर क्लिक करना है और इस एप्लीकेशन को परमिशन देना है। उसके बाद बैक आना है, देख सकते हो ये सेटिंग ऑन हो चुकी है। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आओगे यहाँ पर आप सभी को एक सेटिंग देखने को मिलेगी, ऑप्शन देखने को मिलेगा इंटरेक्टिव कवर, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इंटरेक्टिव कवर पे आप लोग जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी। अब दोस्तों यहाँ पर आप सभी को अपने WhatsApp को सेलेक्ट करना है कुछ इस तरह से, जैसे कि यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको ये वाली सेटिंग को ऑन करना है, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। जैसे ही आप लोग ऑन करोगे तो यहाँ पर आपको बताएगा कि इस वाले ऑप्शन पर आपको तीन बार क्लिक करना है और आपका WhatsApp खुल जाएगा, जैसे कि आपको मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखाया। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करोगे बस आपका काम हो चुका है, आपको बैक आ जाना है। अब दोस्तों आप लोग अपने WhatsApp को जैसे ओपन करते हो तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर कोई भी ऑप्शन काम नहीं करेगा। यदि यहाँ पर आप लोग दो बार दबाते हो तो फिर भी आपका ये WhatsApp नहीं खुलेगा, लेकिन यदि यहाँ पर आप लोग तीन बार दबाते हो तो आपके सामने ये पासवर्ड मांगेगा जो आपने एप्लीकेशन ओपन करते वक्त क्रिएट किया था, जो आपने पासवर्ड डाला था। जैसे कि मैंने आपको दिखाने के लिए वन टू थ्री फोर डाला था, तो यहाँ पर मैं वन टू थ्री फोर डाल देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैं दोबारा से डालता हूँ वन टू थ्री फोर। जैसे कि देख सकते हो मैंने वन टू थ्री फोर डाला और वैसे ही मेरा WhatsApp यहाँ पर ओपन हो गया है। इस तरह से आप लोग अपने WhatsApp के चैट को हाइड कर सकते हो, अपने WhatsApp को पूरे तरीके से हाइड करके अपने दोस्तों से चैटिंग रीड करने से बचवा सकते हो। मतलब ये एप्लीकेशन बहुत ही कमाल की है। ये आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगी, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से आप सभी को इस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर लेना है। Bye bye.